Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम ब्यूटीफुल टॉप बनाएंगे। तो इसके लिए हमने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है और इसकी विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करके रखेंगे। तो देखिए ये इसकी लंबाई है, तो लंबाई में हमें इसको फोल्ड करना है। अब यहाँ पर हम चौड़ाई की जो साइड है वो अपनी साइड में कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें फैब्रिक को टू फोल्ड कर लेना है। अभी हम इसको एक कॉर्नर से उठाकर ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो हमने फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे स्ट्रेट, इंची टेप को स्ट्रेट रखना है। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच। तो इस तरह से सेवन इंच की लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ से हम आर्मोल लेंगे। तो आर्मोल भी सेवन इंच है, लेकिन यहाँ पर स्लीवलेस बनाएंगे टॉप, इसके लिए हाफ इंच कम लेंगे। तो आर्मोल मैं ले रही हूँ साढ़े छः इंच। इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप देना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेंगे। ये फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम लेंथ लेंगे तो सबसे पहले यहाँ से हम लेंथ मेजर करेंगे, क्योंकि ये कपड़ा यहीं तक है। तो इसकी लेंथ आ रही ट्वेंटी वन इंच। तो अभी हम यहाँ पर ट्वेंटी वन इंच लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। और देखिए यहाँ पे लेंथ कम आ रही, तो ये जो कपड़ा बचा है इसमें से हम जॉइंट लगाएंगे। तो अभी इंची टेप को सरकाते हुए हमें पूरे में ट्वेंटी वन इंच पे निशान लगा देना है और इन सारे पॉइंट्स को राउंड शेप में जोड़ देना है। अभी इस पॉइंट को हमें क्रॉस में एक्सटेंड कर देना है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप में ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। उसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी हम राउंड शेप दे देंगे। अभी कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल से कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी देखिए यहाँ पे जो कपड़ा बचा है इसमें से ही हम बाद में जॉइंट्स के लिए कपड़ा निकालेंगे। अभी इसको साइड में रखेंगे।
अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम जॉइंट के लिए स्ट्रिप कट करेंगे। तो यहाँ पर ये फैब्रिक टू फोल्ड में है। सबसे पहले हम इसको लेवल कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। अभी हम लेंथ लेंगे तो लेंथ लेंगे फाइव इंच स्ट्रिप की। तो पूरे में फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रा करके इसको कट करेंगे। तो ये हमारी एक साइड के लिए स्ट्रिप हो गई, मतलब फ्रंट के लिए। और अभी एक और हमें कट करनी है तो इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और इसी साइज़ की एक और स्ट्रिप कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये दो स्ट्रिप्स हमने कट की है फ्रंट और बैक दोनों के लिए। अभी इसको साइड में रखेंगे और हम Stitching करेंगे। सबसे पहले दोनों के शोल्डर्स हमें अटैच करने हैं, तो दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखना है। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है इस तरह से, और शोल्डर्स अटैच कर लेना है। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम इसे ओपन करते हुए रखेंगे। तिरछी पट्टी ली है तो इस पट्टी को हम फोल्ड करेंगे और फोल्ड करते हुए हम इस पट्टी को पूरे राउंड में घुमाते हुए स्टिच करेंगे। और यहाँ पर ये जो पट्टी है इसके ऊपर हाफ इंच चढ़ा के हम स्टिच करेंगे। तो देखिए मैं आपको स्टिच करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले हमें पट्टी को फोल्ड करना है और पूरे राउंड में सिलते जाना है।
तो देखिए पट्टी है, यहाँ तक हम इसको थोड़ा एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ सिलेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को कट करेंगे और हाफ इंच तक की पट्टी रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे इसके ऊपर। तो देखिए इस तरह से हमने पट्टी को स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं। उसके बाद हम इसको उल्टी साइड में टर्न करेंगे और ये जो पट्टी है इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर देंगे। तो देखिए इसको खींचना नहीं है, हल्के हाथों से इसको स्टिच करते जाना है तो ये पट्टी अच्छे से स्टिच हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमने नेक लाइन रेडी कर ली है। अभी हम आर्म होल रेडी करेंगे। तो इसके लिए भी हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। दूसरे साइड के लिए भी हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे भी इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों साइड में पट्टी को स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे और इस पट्टी को अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने आर्म होल को रेडी कर लिया है। अभी हम नीचे की तरफ जॉइंट लगा लेंगे। तो ये जो हमारी पट्टी हमने कट की थी इसे हम अटैच करेंगे। तो एक पार्ट को अलग कर लेंगे। तो इसको हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और पूरे में स्टिच करेंगे। उसके बाद इसको सीधी साइड में टर्न कर लेंगे और एक्स्ट्रा पट्टी को कट करेंगे। इसी तरह से जो दूसरा साइड है उसमें भी हमें स्ट्रिप को अटैच कर लेना है। तो हमने देखिए दोनों साइड में स्ट्रिप अटैच कर ली है। अभी इसको उल्टा करेंगे और दोनों साइड से इसकी फिटिंग कर लेंगे।
यहाँ पर सिर्फ हमें वन इंच के डिस्टेंस से सिलाई लगानी है और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है। तो देखिए हमने इसको फिटिंग कर लिया है दोनों साइड से और बॉटम को भी डबल फोल्ड कर लिया है। अभी यहाँ पर वेस्ट फिटिंग के लिए हम एक लूप लगाएंगे दोनों साइड में। तो इसके लिए हमने ये स्ट्रिप ली है और इसकी विड्थ है 1.5 इंच और लेंथ है 5 इंच। तो इसको हम दोनों तरफ से फोल्ड करेंगे और एक बार फोल्ड करके स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इस पट्टी के हम दो पीसेस कर लेंगे और इन्हें हम दोनों साइड की जो सिलाई है वहाँ पर स्टिच करेंगे। तो शोल्डर से हम 12 इंच पे मार्क करेंगे। दोनों साइड में हमें 12 इंच पे मार्क कर लेना है और इस पट्टी को हमें स्टिच करना है। तो देखिए किस तरह से स्टिच करना है। इस तरह से हाफ इंच ऊपर से फोल्ड करना है और हाफ इंच नीचे से फोल्ड करना है और इस तरह से स्टिच करना है। इसी तरह से दूसरे साइड में भी ये पट्टी हम स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमने पट्टी स्टिच कर ली है। तो अभी हमने ये डोरी बनाई है, तो इस डोरी को हम इसके अंदर से डालेंगे और यहाँ पर हम नॉट लगा लेंगे तो इसकी फिटिंग अच्छी दिखेगी। ये बहुत ही स्टाइलिश लुक देता है। तो इस तरह से ये हमारा टॉप रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.